Hi, I'm Avni Arya and you watching Nagpur news bulletin. आइए नजर डालते हैं दिन भर की कुछ खबरों पर। एंटी करप्शन ब्यूरो ने जाल बिछाकर एक पीएसआई को 75,000 रुपीस की रिश्वत की मांग करते हुए अरेस्ट कर लिया, जिसमें से 45,000 रुपीस का भुगतान किया जाना था। इस घटना से पुलिस डिपार्टमेंट में हड़कंप मच गया है और जिले में सैंड स्मगलिंग का मामला फिर सामने आया है। पुलिस के मुताबिक वाशिम जिले के मंगरूल पीर के रहने वाले कंप्लेनेंट के पास खुद का 16 पहिया ट्रक है और माल ढोने का कारोबार करता है। बेला पुलिस ने 26 अगस्त को शिकायतकर्ता के बालू ट्रक को पकड़ा था। उस समय Bela police sub inspector Dilip Pundlik Sapate ने अपने इलाके से रेत ट्रांसपोर्ट करने के लिए पर मंथ 15,000 कुल 5 ट्रक्स के लिए 75,000 रुपीस की मांग की और 45,000 पर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बनी। कंप्लेनेंट ने इसकी सूचना एसीबी को दी तो उन्होंने जाल बिछाकर सपाटे को रंगे हाथ पकड़ लिया। Nagpur जिले में बालू चोरी और परिवहन की समस्या गंभीर हो गई है। इसमें ग्रामीण क्षेत्र के कई लोग शामिल हैं। मध्य प्रदेश से फेक ट्रांजिट पर Nagpur जिले के घाटों से रेत चोरी करने वाला एक बड़ा इंटरस्टेट रैकेट एक्टिव है। यह फर्जी पास हासिल करने वाले राहुल खन्ना नाम के एक आरोपी को पुलिस ने जनवरी में गिरफ्तार किया था। Nagpur और विदर्भ में रेत के टीलों की चोरी कोई नया मामला नहीं है। जिले में बालू की चोरी लगातार हो रही है। रेवेन्यू और पुलिस डिपार्टमेंट द्वारा भी कार्रवाई की जाती है। फिर भी जिले में बालू माफियों का नेटवर्क मजबूत है और देखा गया है कि बालू की चोरी हो रही है। इसमें मुख्य रूप से सावनेर, कुही, कन्हान के क्षेत्र शामिल है। अवैध बालू कारोबारियों में जिले के कई लोग शामिल हैं। बालू की चोरी रोकने के लिए district collector doctor Vipin Itankar ने जिले में करीब 45 जगहों पर सीसीटीवी कैमरा लगाने के निर्देश दिए। गणेशपेठ थाना क्षेत्र के राहुल कॉम्प्लेक्स में रहने वाले शिवाजी सुभाराव वीरगंधम ने पुलिस में एफआईआर दर्ज करवा कर कहा है कि वे अपने फैमिली मेंबर्स के साथ 29 अगस्त को Nagpur से बाहर गए थे। उनके घर का ताला तोड़कर चोरों ने बेडरूम और देवघर से 20,000 रुपीस कैश और चांदी के गहने सहित 1,28,500 रुपीस के माल पर हाथ साफ कर दिया। उन्हें शक है कि 29 अगस्त की आधी रात के बाद बदमाशों ने इस चोरी को अंजाम दिया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। बार बार वार्निंग देने के बाद भी लोग ऑनलाइन फ्रॉड के शिकार होते जा रहे हैं। लास्ट वीक ही बिजली बिल भरने के नाम पर लाखों रुपए अपने अकाउंट से गंवा चुके लोगों से भी दूसरे लोग लेसन नहीं ले रहे हैं। थर्सडे फर्स्ट सितंबर को आशीर्वाद नगर में रहने वाले संजय सुधाकर कुंदीपुरवार को एक अननोन फोन से टेक्स्ट मैसेज आया था कि आपने बिजली बिल नहीं भरा है, आप महावितरण ऐप डाउनलोड कर इसे तुरंत भरिए, और संजय ने वह गलती कर दी। कुछ ही देर में उनके बैंक अकाउंट से one lakh six thousand four ninety six rupees transfer हो गए थे। सक्करदरा पुलिस मामले की जाँच कर रही है। कपिल नगर थाना इलाके से 17 साल की एक लड़की घर से यह कहकर गई थी कि वो अपनी फ्रेंड के घर पड़ोस में टीवी देखने जा रही है और वापस घर नहीं लौटी। नेबर से पूछताछ करने पर पता चला कि उनके घर से भी 15 साल की लड़की गायब है। दोनों पेरेंट्स की कंप्लेन पर कपिल नगर पुलिस ने केस दर्ज कर लड़कियों की तलाश जारी की है।
कन्हान नदी पर बना नया ब्रिज आखिरकार थर्सडे फर्स्ट सितंबर को पब्लिक के लिए शुरू हो गया है। लंबे इंतजार के बाद यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी ने गुरुवार की शाम इस पुल का उद्घाटन किया। इस ओकेजन पर एमपी कृपाल तुमाने, एमएलएज आशीष जायसवाल और टेकचंद सावरकर तथा अन्य पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स प्रेजेंट थे। 50 करोड़ 63 लाख रुपीस की कॉस्ट से बने इस पुल का भूमि पूजन 25 फरवरी 2014 को then union minister Oscar Fernandes ने किया था। एनएमसी ने गणपति के पूजा पंडालों में भी कोविड 19 से बचने के लिए बूस्टर डोज देने का काम शुरू कर दिया है। Nagpur म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने इस पर्पस के लिए 284 बिग पंडाल्स को आइडेंटिफाई किया है। एनएमसी कमिश्नर राधाकृष्णन बी ने बताया कि पीली नदी में नवमित्र गणेश उत्सव मंडल के पंडाल में बूस्टर डोज लगाया जा रहा है। बता दें कि 19 अगस्त 2022 तक Nagpur में 4.3 लाख लोगों को बूस्टर डोज लगाया जा चुका है। State information commissioner Nagpur bench Shri Rahul Pandey को अनिल कुमार जर्नलिज्म अवार्ड 2021 से सम्मानित किया जाएगा। राहुल पांडे इसके पहले Nagpur के द हितवादा में डेप्यूटी एडिटर थे। जर्नलिज्म में राहुल पांडे के कंट्रीब्यूशन को देखते हुए उन्हें इस प्रेस्टिजियस अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। उन्हें 21,000 रुपीज कैश और साइटेशन देकर लेट अनिल कुमार की डेथ एनिवर्सरी पर 13 सितंबर को यह सम्मान दिया जाएगा। यह अवार्ड हर साल विदर्भ गौरव प्रतिष्ठान द्वारा दिया जाता है। राहुल पांडे पिछले 25 ईयर्स से पत्रकारिता में रहे हैं। उन्होंने Nagpur union of working journalist NUWJ के लिए भी एक्टिवली काम किया है। साथ ही दैनिक सकाळ मुंबई के एडिटर महेंद्र सूके को भी ये पुरस्कार दिया जाएगा। इसी तरह सीनियर जर्नलिस्ट महेंद्र सूके के जर्नलिस्टिक कंट्रीब्यूशन को देखते हुए उन्हें भी अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। इस वीडियो के प्रोड्यूसर हैं Vikrant Shandilya, script is by SP Singh and camera के पीछे हैं अनुराग राउत। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे नई न्यूज बुलेटिन के साथ।
Nation Next, news hub for new India.